बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम viewers, this is Sir Syed Abdul Basit. और अब जो हमारा लेक्चर है वो फर्स्ट ईयर के स्टूडेंट्स के लिए, और हम वहीं से कंटिन्यू करेंगे जहाँ पे हमारी लास्ट वीडियो रुकी थी। हम कर रहे थे चैप्टर नंबर 3 Yearly Numericals। तो जिस तरह चैप्टर नंबर 3 के 2018 में दो क्वेश्चन हैं, इसी तरह 2019 में भी दो क्वेश्चन हैं। तो जो पहली वीडियो थी हमारी पार्ट 1, उसमें हमने 2019 और 2018 का एक एक क्वेश्चन किया था, और अब हम 2019 वाला दूसरा पार्ट कर रहे हैं। सवाल बड़ा इंपॉर्टेंट है और थोड़ा कॉन्सेप्चुअल भी है, तो उसको समझना है और पढ़ पढ़ के लिखना है। बोले अ 50 ग्राम बुलेट, तो बेटा मास गिवन है 50 gram, is fired into 10 K G wooden block. पहले न्यूमेरिकल को समझना है क्योंकि Chapter 3 में एक टॉपिक तो है नहीं, Linear Motion के, फ्री फॉल Motion के, टेंशन इन अ स्ट्रिंग के, इंक्लाइन प्लेन के, law of conservation of momentum के, बहुत सारे टॉपिक हैं। हमें पहले न्यूमेरिकल पहचानना है किसका है, और ऑलमोस्ट हमारी इतनी प्रैक्टिस तो हो कि हम न्यूमेरिकल का सवाल पढ़ते ही पहचान जाएंगे कौन से टॉपिक का न्यूमेरिकल है। तो अगर यहाँ देखें आप दो मासेस दिए हुए, तो दो मासेस कहाँ होते हैं भाई? Law of conservation of momentum के टॉपिक में होते हैं, टेंशन इन अ स्ट्रिंग में भी होते हैं, बट और इसको स्टडी करते हैं। Wood 10 K G wooden block that is suspended by a long cord so that it can swing as a pendulum. तो बेटा इसकी तो डायग्राम बन के समझना पड़ेगा आपको। लेट सपोज हमारे पास दीवार, ये हमारा ब्लॉक है। अब बोल रहा है ये, ये जो हमारा ब्लॉक है इसका मास है, मैं उसको नाम दे रहा हूँ एम टू, और ये है टेन के जी, टेन के जी है, ठीक है। इनिशियली रेस्ट पे तो मैं इसकी वेलोसिटी बता सकता हूँ you to, क्योंकि लॉ मैं पहचान चुका हूँ law of conservation of momentum का न्यूमेरिकल है, तो इसकी इनिशियल वेलोसिटी ज़ीरो होगी। अच्छा जी, आगे देखते हैं। ये आ गई हमारी बुलेट। अब बुलेट का मास जो दिया हुआ है वो दिया हुआ है इन्होंने 50 ग्राम। तो बेटा जैसी ये बुलेट यहाँ आकर टकराएगी तो बेटा होगा कुछ यूँ कि ज़रा पढ़ते हैं फिर समझते हैं। If the block is displaced as that its centre of gravity rises by 10 centimetre. बोल रहा है ये जो बुलेट थी 50 ग्राम की, जब ये रेस्ट पे लॉन्ग कॉर्ड से लटके हुए वुडन ब्लॉक से टकराई तो इसने ये जो लॉन्ग कॉर्ड से वुडन ब्लॉक लटका जाए तो जो पेंडुलम की तरह स्विंग कर सकता था उसकी सेंटर ऑफ ग्रेविटी कितनी राइज करा दी, उसने कहा इसकी सेंटर ऑफ ग्रेविटी कितनी राइज करा दी भाई, 10 सेंटीमीटर। तो बेटा मैं बोल सकता हूँ कि जो इतना उड़ गया है, ये जो हाइट गेन की है इसने, वो है 10 सेंटीमीटर। इसका मतलब बेटा इसने अपनी काइनेटिक एनर्जी को किस में कन्वर्ट कर दिया है, इस ब्लॉक की पोटेंशियल एनर्जी में। तो यहाँ law of conservation of energy भी हो रहा है अगर देखा जाए, और यही हम यूज़ करेंगे। आपको अगर डायग्राम क्लियर दिख रही है तो समझ में आ रही है तो बताएं। अच्छा जी, तो इसने सेंटर ऑफ ग्रेविटी जो राइज कराई है वो है 10 सेंटीमीटर। मैंने कहा हाइट आ गई 10 सेंटीमीटर। अच्छा जी, आगे क्या बोल रहे हैं, what is the speed of the bullet. अब आप बोलेंगे सर आपने बस समझाया है क्लासेस में भी कि जब भी गन और बुलेट की बात हो तो इनिशियल वेलोसिटीज कंसिडर कर लेते हैं ज़ीरो, क्योंकि गन इनिशियली रेस्ट पे, इसके अंदर बुलेट भी रेस्ट पे। बट यहाँ गन और बुलेट की बात नहीं हो रही, बल्कि यहाँ बुलेट और वुडन ब्लॉक की बात हो रही है। तो बेटा एक्चुअल में वो एंड में पूछ ही क्या रहा है, what is the speed of the bullet, मतलब बुलेट की स्पीड क्या थी जब उसने इस वुडन ब्लॉक में टकराया, कि इसकी हाइट कितना, कितने, इसकी पोटेंशियल एनर्जी में कितनी हाइट कितनी रेस कर ली इसने, 10 सेंटीमीटर। मतलब इसने कुछ एनर्जी दी वुडन ब्लॉक को, जो एनर्जी बुलेट ने यहाँ रुक के अपनी ख़त्म की और कन्वर्ट कर ली इस ब्लॉक की पोटेंशियल में। तो काइनेटिक एनर्जी कन्वर्ट हुई पोटेंशियल एनर्जी में, और इसकी कितनी सेंटर ऑफ ग्रेविटी राइज कर रही, 10 सेंटीमीटर। और एंड में पूछ रहा है क्या स्पीड थी बुलेट की। अब बेटा इस चीज़ को एक बात को समझे ज़रा, जब ये बुलेट टकरा जाएगी तो ये पेंडुलम की तरह जो स्विंग कर रहा होगा, तो मुझे बताइए ये इस तरह कंटिन्यूस स्विंग, स्विंग करेगा। तो आप एक चीज़ बोल सकते हैं कि एट द एंड ब्लॉक और बुलेट की फाइनल वेलोसिटी सेम रहेगी। तो आप इसके लिए ये अज्यूम कर सकते हैं कि जो final velocity of bullet v one और final velocity of wooden block v two will be same, और मैं उसका नाम दे देता हूँ वी। बेटा इतना क्लियर है, बड़ा आसान सा न्यूमेरिकल है कि पूछ रहा ये है कि किस स्पीड से आगे टकराई है बुलेट, कि उस बुलेट ने इस ब्लॉक की सेंटर ऑफ ग्रेविटी 10 सेंटीमीटर बढ़ा दी, मतलब पोटेंशियल एनर्जी दे दी इसको अपनी काइनेटिक एनर्जी लॉस करके। सिंपल सा सवाल, बट सॉल्यूशन सिंपल नहीं है। पहले तो बताएं आपको डायग्राम क्लियर होनी चाहिए आपको, तभी आप न्यूमेरिकल का सॉल्यूशन समझेंगे। तो अब ज़रा इसी से देख के हम डेटा बना लेते हैं जल्दी से।
आप बोलेंगे एम वन, बेटा एम वन है फिफ्टी ग्राम, बेटा ग्राम से आने के लिए के जी में क्या करेंगे, डिवाइड कर देंगे थाउजेंड से, तो ऑलमोस्ट ये हो जाएगा zero point zero five K G, almost नहीं एग्जैक्टली इतना ही होगा थाउजेंड से डिवाइड करके। एम वन आ गया, एम टू लिख दें अब। एम टू कितना होगा बेटा, टेन के जी, एस आई यूनिट में मौजूद है, कन्वर्ट करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। Initial velocity of the wooden block U two zero, height जो गेन की है उसने वुडन ब्लॉक ने टकराने के बाद टेन सेंटीमीटर। बेटा हाइट के यूनिट किस में होने चाहिए, the unit must be in SI unit, तो टेन और सेंटी का प्रीफिक्स क्या होता है, माइनस टू, और मीटर का मीटर। अब हमने एक चीज़ अज्यूम की है तो हम वो डेटा में भी लिख देते हैं कि जो जो फाइनल वेलोसिटी ब्लॉक की है, जो फाइनल वेलोसिटी बुलेट की है, दोनों सेम है, क्योंकि बुलेट जब टकरा चुकी है तो बुलेट और ब्लॉक अब एक साथ पेंडुलम की तरह मूव कर रहे हैं, इसका मतलब दोनों की फाइनल वेलोसिटी क्या होगी, सेम होगी, जो कि हमें पता नहीं है अभी तक, बट हम उसको फाइंड कर लेंगे। और एक्चुअल में हमें जो मालूम करना है वो ये है कि बेटा इनिशियल वेलोसिटी बुलेट की थी क्या, जिसकी वजह से उसने दस सेंटीमीटर राइज करा दिया वुडन ब्लॉक को, और अब बुलेट और वुडन ब्लॉक पेंडुलम की तरह ऑसिलेट कर रहे हैं। डायग्राम मिटा रहा हूँ मैं, इसको आगे सॉल्व करते हैं। आई थिंक आपको डेटा समझ में आ गया होगा, और डायग्राम मैंने मिटा दिया। डायग्राम बनेगी तभी न्यूमेरिकल बड़ा आसान हो जाता है सॉल्व करने के लिए। इसको मैं यहाँ लिख देता हूँ point zero five K G conversion, नीचे कर दिया स्टेप, ताकि ये सोल्यूशन में सवाल के साथ ही दिखा सकूँ आपको। सबसे पहले आप सोल्यूशन, यहाँ पे हमने सोल्यूशन की हेडिंग गलत डाल ली है, यहाँ पे क्या आएगी, डेटा की आएगी, जाहिर सी बात है डेटा बनाया हमने। हमको सोल्यूशन करने की बड़ी जल्दी होती है हम लोगों को, क्योंकि न्यूमेरिकल आता है ना पूरा, इसलिए भाई। खैर सोल्यूशन की हेडिंग के लिए अब आप बोलेंगे by using law of conservation of momentum या Linear Momentum बोल सकते हैं हम। क्या होता है भाई, M one U one plus M two U two is equals to M one V one plus M two V two.
M one U one plus M two M two U two equals to M one V one plus M two V two. बेटा एम वन कितना है, आप बोलेंगे पॉइंट ज़ीरो फाइव, यू वन आपको नहीं पता, प्लस एम टू कितना है, आप बोलेंगे टेन, यू टू कितना है ज़ीरो, is equals to M one कितना है फिर से पॉइंट ज़ीरो फाइव, और वी वन की जगह लिखूंगा मैं वी, और फिर से हमारा एम टू कितना है भाई टेन, और देन अगेन वी की जगह वी टू की जगह भी वी। बेटा यहाँ तो आ जाएगा zero point zero five U one, ये फैक्टर तो हो गया zero, is equals to zero point five V plus ten V. Zero point zero five U one is equals to ten point zero five V, ten point zero five V. हमें क्या निकालनी है, यू वन। तो U one is equals to ten point zero five divided by zero point zero five into V. Finally U one की इक्वेशन क्या बनेगी, U one is equals to, इसको अगर कैलकुलेट करें तो अप्रॉक्सीमेटली मैं आपको बता देता हूँ, two ten V, let me calculate, ten point zero five divided by zero point zero five, two zero one V. तो बेटा यू वन आ गया है टू ज़ीरो वन इंटू वी। बेटा इसको हम डाल देंगे ग्रीन बॉक्स में और इसको नाम दे देंगे हम इक्वेशन नंबर वन। बेटा यहाँ तक समझ में आ गया तो कॉपी कर लें आप, मैं डेटा सोल्यूशन मिटा रहा हूँ। आगे चलते हैं, बल्कि यहीं पे हो जाएगा, मैं यहीं पे कर देता हूँ डेटा की जगह पे सॉल्यूशन, अगर हो गया तो।
अच्छा जी बेटा, अब जो मैंने आपको डायग्राम से समझाया था, समझाया क्या था भाई मैंने कि जो बुलेट की काइनेटिक एनर्जी थी वो किस में कन्वर्ट हो चुकी है, वुडन ब्लॉक की पोटेंशियल एनर्जी में। तो अब यहाँ पे लगेगा Law of Conservation एनर्जी। अब आप बोलोगे सर क्यों लगा रहे हैं आप, तो बेटा मुझे वेलोसिटी चाहिए कि किस वेलोसिटी से अब बुलेट और वुडन ब्लॉक पेंडुलम की तरह ऑसिलेट कर रहे हैं। आइए इसको देखते हैं। तो अब लगाएंगे by using law of conservation of energy. हाँ भाई बुलेट की क्या लॉस हुई है, आप बोलोगे सर बुलेट की काइनेटिक एनर्जी में लॉस आया है और वुडन ब्लॉक की पोटेंशियल एनर्जी में गेन आया है। काइनेटिक एनर्जी में लॉस, आपको काइनेटिक एनर्जी का फॉर्मूला पता है, हाफ एम वी स्क्वायर। आप इसको दोनों के मास ऐड करके लिख सकते हो, कोई मसला नहीं है, कैंसिल ही होना है इनको, हाफ एम वी स्क्वायर। और यहाँ पे पोटेंशियल एनर्जी का फॉर्मूला होता है एम जी एच। ज़्यादातर teacher M one plus M two नहीं लिखते, मैं भी नहीं लिखता, बट आपको क्लियर करने के लिए लिख रहा हूँ कि दोनों बॉडी का मास इंक्लूड कर रहा हूँ मैं, बुलेट का भी और एम जी एच, मतलब बुलेट का भी और वुडन ब्लॉक का भी, क्यों बल्कि फ़ायदा नहीं है एम लिखो कुछ भी लिखो, इनको तो कैंसिल हो जाना है। बेटा टू डिवाइड हो रहा है, ज़रा कि क्या हो जाएगा मल्टीप्लाई, तो हो जाएगा वी पे स्क्वायर है, जाहिर सी बात है यहाँ रूट आ जाएगा और आएगा टू जी एच। और अब हमें वी यहाँ से मिल जाएगा, तो हम यहाँ वी पुट करके बुलेट की वेलोसिटी निकल जाएगी। तो एक काम करते हैं, इसको मैं यहीं पे स्टेप कर देता हूँ आपके लिए। V is equals to two G H two acceleration due to gravity nine point eight, और कितनी हाइट रेज हुई है ten exponent, ten exponent minus two की जगह क्या लिख सकता हूँ भाई, जाहिर सी बात है टेन एक्सपोनेंट माइनस टू की जगह लिख, सेंटीमीटर है ना, तो जीरो पॉइंट वन लिख सकते हैं हम इसकी जगह। तो फाइनली आपको वेलोसिटी जो मिलेगी वो मिलेगी one point four metre per second, one point four metre per second. ये भी हमारा आंसर नहीं है, इसको भी हम डाल देंगे ग्रीन बॉक्स में। फाइनली अब मैं लिखूंगा put v in, put the value of v, value of v The value of v in equation 1. तो बेटा u1 is equals to 201 into 1.4 and finally किस स्पीड से बुलेट ने हिट किया है हमारे वुडन ब्लॉक को 281.4 मीटर पर सेकेंड, 281.4 मीटर पर सेकेंड। बेटा डायग्राम बनाओगे तो ये Numericals समझ में आएगा। I know Numericals बड़ा है और कॉन्सेप्चुअल भी है, बट मैंने इस Numericals में इस पूरे Numericals के सारे कॉन्सेप्ट डिस्कस कर दिए हैं। तो इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियो मिलेंगे, जब तक के लिए अल्लाह अल्लाह हाफिज़। बट आपको एक काम ज़रूर करना है कि हमारे channel को लाइक, हमारे channel को सब्सक्राइब भी करना है, हर वीडियो को लाइक भी करना है और अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर भी करना है, क्योंकि यहाँ हम Physics की सारी क्लासेस की टॉपिक्स Yearly डिस्कस करने वाले हैं। अस्सलाम वालेकुम, दुआओं में याद रखिएगा।